बात के लिए माफी मांगनी चाहिए।
देख रहे हैं nita ambani एयरपोर्ट पर इस वक्त नजर आ रही हैं nita ambani. और जैसा कि सभी को विदित है कि anant ambani और राधिका मर्चेंट जल्द ही शादी के बंधन में बंधने वाले हैं। ऐसे में बहुत से प्री वेडिंग फंक्शन अलग अलग जगहों पर ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं, बहुत सारे कार्यक्रम चल रहे हैं, उसको लेकर देश और दुनिया की नजर है। और इस बीच nita ambani नजर आई हैं एयरपोर्ट पर। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं nita ambani varanasi एयरपोर्ट पर इस वक्त ये तस्वीर आप देख रहे हैं। अंबानी परिवार हमेशा से ही धार्मिक स्थलों पर पहुंचकर पूजा दर्शन किया करता है, जिसकी तस्वीरें आती रहती हैं। और ये फैशन डिजाइनर मनीष मल्होत्रा वो भी उनके साथ यहाँ पर वाराणसी पहुंची हैं nita ambani. और मशहूर फैशन डिजाइनर मनीष मल्होत्रा भी तस्वीरों में नजर आ रहे हैं। बॉलीवुड सेलेब्स के लिए कपड़े डिजाइन करते रहे हैं। बहुत से बॉलीवुड सेलिब्रिटीज ने अपनी शादी पर मनीष मल्होत्रा के डिजाइन किए हुए कपड़े पहने हैं। इसके अलावा आप ये वाराणसी के एयरपोर्ट की तस्वीर देख रहे हैं, जहां पर इस वक्त nita ambani पहुंची हैं।
तो बताया जा रहा है कि kashi vishwanath के दर्शन भी करेंगी nita ambani. फिलहाल वो एयरपोर्ट से रवाना हो रही हैं, उसकी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। kashi vishwanath के दर्शन करने का उनका कार्यक्रम है। एयरपोर्ट के बाद सीधा वो वहीं के लिए रवाना होंगी। बताया जा रहा है कि वाराणसी एयरपोर्ट से मंदिर के लिए प्रस्थान करती हुई nita ambani को आप इस वक्त तस्वीरों में देख रहे हैं।
तो पारंपरिक अंदाज में भारतीय साड़ी में नजर आ रही हैं nita ambani और तीर्थ स्थल पहुंची हैं, kashi vishwanath के दर्शन करने जा रही हैं, जिसकी तस्वीर एयरपोर्ट पर मिली जहां से वो रवाना हुई हैं। kashi vishwanath मंदिर के दर्शन भी करेंगे nita ambani. तो ये तस्वीर आपके सामने है। एक तरफ anant ambani और राधिका मर्चेंट की शादी की तैयारियां चल रही हैं, उनके बहुत से प्री वेडिंग फंक्शंस हो रहे हैं देश में विदेशों के अलग अलग जगहों पर। और इसी बीच kashi vishwanath के दर्शन करने आई हैं nita ambani.
हाँ, आज वो निमंत्रण पत्र लेकर आई हूँ मेरे अनंत और राधिका के शादी का। तो बस श्री के चरणों में ये मैं आज लेकर आई हूँ देने के लिए।
तो nita ambani, जिन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा कि anant ambani और राधिका के शादी का निमंत्रण पत्र वो महादेव के चरणों में अर्पित करने आई हैं। जिस तरह रिवाज है भारतीय संस्कृति में कि देवताओं को भी आमंत्रित किया जाता है आशीर्वाद के लिए, उनके भी चरणों में निमंत्रण दिया जाता है। तो kashi vishwanath पहुंची है nita ambani.